हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए आगे न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं on angle of friction and angle of repose. तो आइए देखते हैं in the first numerical what is given in the statement. A force of 98 Newton is just able to move a body weighing 4 gram force on rough horizontal surface.
Forty five.
तो एक बॉडी है जिसका वेट हमें इन किलोग्राम फोर्स में दिया गया है, दैट इज 45 किलोग्राम फोर्स। इसके ऊपर कितना बल लगा दिया है, 98 न्यूटन। अब इस बल लगाने पर क्या होता है, ये जो बॉडी है वो मूव करने ही वाली है, उसने मूव नहीं किया। It is until in static position. तो जब हम 98 न्यूटन से अधिक बल लगा देंगे, तनिक सा भी बल बढ़ा देंगे, ये जो बॉडी है वो क्या होगी, खिसकना शुरू कर देगी। लेकिन 98 न्यूटन बल लगाने पर ये जो बॉडी है वो क्या है, मूव करने ही वाली है, अभी उसने मूव नहीं किया। Now students, जब हमने 98 न्यूटन बल को लगा दिया, उतना ही बल, घर्षण बल विपरीत दिशा में क्या है, उत्पन्न हो जाता है। आगे calculate the coefficient of friction means mu and angle of friction. Angle of friction भी हमने फाइंड करना है। अब एंगल ऑफ फ्रिक्शन क्या होता है मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया था। ये रही हमारी बॉडी, इसके ऊपर हमने बल लगा दिया है 98 न्यूटन अप्लाइड फोर्स। जो बॉडी है वो क्या है, एक्शन करती है सरफेस पर according to Newton third law. ये अब जो सरफेस है वो क्या है, बॉडी के वेट के इक्वल अपोजिट दिशा में, अपोजिट डायरेक्शन में क्या करता है? रिएक्शन करता है। तो ये रहा reaction component and frictional force opposite to the applied force. जो घर्षण बल है वो किस दिशा में लग रहा है? विपरीत दिशा में। हमने इस दिशा में बल लगाया था 98 न्यूटन बल, तो विपरीत दिशा में क्या है? घर्षण बल, स्थैतिक घर्षण बल वो उत्पन्न हो जाता है। अब स्टूडेंट जो एंगल ऑफ फ्रिक्शन होता है वो क्या होता है? हम उसे अल्फा के साथ डिनोट करते हैं। ये एंगल ऑफ फ्रिक्शन किसके बीच में होता है? Resultant of frictional force and R. जो रिएक्शन है एंड फ्रिक्शन फोर्स है उनका जो रिजल्टेंट होगा दोनों का, वो रिजल्टेंट जो एंगल बनाता है किसके साथ? विद the reaction component के साथ, उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ रिपोज। तो स्टूडेंट आइए इस न्यूमेरिकल को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या रिलेशन फाइंड किया था? Angle of friction means tan alpha, ये किसके इक्वल होता है? Coefficient of friction, that is mu. अब स्टूडेंट्स आगे की हम बात करते हैं। हमारे पास रिएक्शन कितना है? Reaction equal to the weight of the body. तो वेट हमें कितना दिया गया है? इन 45 किलोग्राम फोर्स में दिया गया है। Now 1 kilogram force, 1 kilogram force equal to 9.8 newton इसके बराबर होती है। तो रिएक्शन अब कितनी होगी? Reaction equal to 45 multiply by 9.8। हमने इसमें, हाँ, हमने इनको न्यूटन में क्या कर लिया है? कन्वर्ट कर लिया है। अब स्टूडेंट म्यू किसके इक्वल होता है? वो होता है एफ ओवर आर। एफ यहां पर क्या है? फ्रिक्शनल फोर्स, घर्षण बल। तो स्टूडेंट हमारे पास mu equal to F that is 98 newton over रिएक्शन कितनी है? 45 मल्टीप्लाई बाय 9.8 न्यूटन। न्यूटन के साथ न्यूटन जो यूनिट है कैंसल, जो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है उसका यूनिट नहीं होता। नाउ इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। डेसिमल को रिमूव कर दिया, नीचे 10 आ जाता है। अब 10 क्या होगा, ऊपर चला जाएगा। That means 98 multiply by 10 over 45 multiply by 98। 98 के साथ 98 कैंसल, ये 5 के साथ कैंसल, 2 ओवर 9। अब 2 ओवर 9 0.2 पर, अगेन 2, अगेन 2 पर, तो ऐसे ये चलता जाएगा। तो हम जो डेसिमल है इसके बाद जो नंबर हैं वो हम 2 नंबर कंसिडर कर लेते हैं। मीन्स म्यू हमारे पास कितना है, 0.22। नाउ यहाँ पर आ जाते हैं in this relation tan alpha, tan alpha equal to mu कितना है 0.22, तो अल्फा कितना होगा, that is 12 degree 24 minute. तो स्टूडेंट हमारे पास जो एंगल ऑफ फ्रिक्शन है वो कितना है 12 डिग्री 24 मिनट, एंड हमने coefficient of friction that is mu वो कितना है 0.22। आइए आगे का न्यूमेरिकल हम डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूमेरिकल हमारे पास क्या दिया गया है, a body placed on a rough inclined plane just begins to slide. Means हमारे पास एक इंक्लाइंड प्लेन है, उसके ऊपर हमने बॉडी को रख दिया है। ये जो बॉडी है वो खिसकने ही वाली है, अभी खिसकी नहीं, नीचे को ये मूव होने ही वाली है, लेकिन अभी क्या है, स्टैटिक पोजीशन में है। आगे when the slope of the plane is 1 in 4, 1 in 4 का मीनिंग क्या है, तो यदि हम ये रहा हमारा सरफेस, इसके ऊपर inclined plane, let us say making an angle theta, One in four means B C is one, A C is four. One in four का मीनिंग ये है। आगे calculate the coefficient of friction. तो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन को हमने फाइंड करना है। ये कौन सा केस है? ये है केस एंगल ऑफ रिपोज। अब एंगल ऑफ रिपोज का क्या मीनिंग है? यदि हम इंक्लाइंड प्लेन को तनिक सा थोड़ा सा भी ऊपर उठा देंगे तो ऊपर रखी हुई बॉडी नीचे को क्या है, गति करने लग जाएगी। लेकिन अब जिस पोजीशन पर है means angle of repose theta, अब ये गति करने ही वाली है। इससे यदि एंगल ऑफ रिपोज से और एंगल हम बढ़ा देंगे तो क्या होगा, बॉडी गति में आ जाएगी। लेकिन अब क्या है, आने ही वाली है, means until in the static position. तो ये जो एंगल बन रहा है that is angle of repose. आइए angle of repose and coefficient of friction में क्या रिलेशन होता है, that is mu equal to tan theta. अब स्टूडेंट इस ट्रायंगल की हेल्प के साथ हम tan theta को मेजर कर लेते हैं। Tan theta, tan theta equal to perpendicular B C over base A B. अब बी सी तो हमें ज्ञात है, ए बी को हम कैसे फाइंड करें? Using a Pythagoras theorem, that means A C square equal to A B square plus B C square. अब ए बी इसका स्क्वायर इक्वल टू इसे लेफ्ट हैंड साइड ट्रांसपोज कर देंगे, A C square minus B C square. Now student taking the square root both side means left hand side A B equal to in square root A C square minus B C square. तो अब हमारे पास in the next step A B equal to Inner square root A C कितनी है, दैट इज फोर, फोर का स्क्वायर कर देंगे, माइनस बी सी वन का square means 16 minus 1 in square root 15। तो ए बी हमारे पास स्क्वायर रूट 15। नाउ टेन थीटा ये कितना होगा, tan theta equal to B C 1 over A B, that is under root 15. Now coefficient of friction mu equal to tan theta. Tan theta हमने कितना फाइंड किया है, 1 over under root 15, means ये नियर अबाउट 0.258. सो स्टूडेंट, ये था हमारा related to angle of repose numerical. In the coming video इसी चैप्टर के मैं और न्यूमेरिकल करवाने जा रहा हूँ। Thank you so much for watching. If you have any question, any doubt, you can ask me in the comment box. Thank you.